हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल पूजा के किचन में। आज मैं आप लोगों के साथ और एक मूंग दाल के ब्रेकफास्ट की रेसिपी को लेकर आई हूँ। ये ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट है। जब आप इस रेसिपी को बनाओगे तो घर में सभी को ये काफ़ी पसंद आने वाली है। ये रेसिपी इसलिए भी हेल्दी हो जाती है क्योंकि इसे हमने मूंग की दाल, जो कि शरीर के लिए काफ़ी हेल्दी मानी जाती है, और साथ ही में कम से कम तेल में इसे हमने बनाया है। अगर आप वेट लॉस में है या बच्चों को टिफ़िन में देना है तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी मूंग दाल को एक से डेढ़ घंटे के लिए भिगा कर रख लिया था। अब हम भिगे हुए मूंग दाल को मिक्सर के पॉट में निकाल लेंगे। अब हमें इसमें डालना है कुछ लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, पर बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं तो उसे स्किप करें। पिसे हुए पेस्ट को हम एक बाउल में निकाल कर थोड़ा सा इसे फेंट लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। यहाँ पर हमें डालना है स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर, कटा हुआ प्याज डालेंगे और फ्रेश कटा हरा धनिया। आप चाहे तो इसमें गाजर, लौकी या ककड़ी ऐसी चीज़ें भी डालकर इसे बना सकते हैं। ऐसा करने से ये और थोड़े हेल्दी हो जाते हैं। हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच से भी कम इनो और इसे पानी डालकर एक्टिवेट कर लेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। इनो डालने के बाद में बैटर को एक ही डायरेक्शन में इस तरह से घुमाना है। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए हम लेंगे अप्पे पात्र और उसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके तेल। हम इस तेल में डालेंगे सरसों के कुछ दाने और कटा हुआ करिया पत्ता। ऐसा करने से इसमें एक तड़के वाला फ्लेवर आता है। अब हम इस अप्पम पात्र में इस बैटर को भर लेंगे। अब हम इसे ढककर पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। गैस को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर रखना है। अब लीड हटाने के बाद में हम इसे चेक कर लेंगे। अभी एक साइड इसकी परफेक्ट है तो हम इन सबको इस तरह से पलट देंगे ताकि दूसरी साइड भी इसकी अच्छे से कुक हो जाए। अब थोड़ा-थोड़ा हम इस पर तेल ग्रीस कर लेंगे और दूसरी साइड को भी सेम चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से कुक कर लेना है। और जब यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो जाए तो स्पून से हम इसे इस तरह से चेक कर लेंगे। पर हमारे मूंग वाले अप्पे जो है वो अच्छे से फूल गए हैं, इसका मतलब ये परफेक्ट कुक हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमारा मूंग दाल का हेल्दी वाला नाश्ता बनकर रेडी है। ये मूंग दाल के अप्पे खाने में काफ़ी टेस्टी है, साथ ही में ये हेल्दी भी है। मैं चाहती हूँ आप मेरे इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर रेसिपी पसंद आती है तो कमेंट में बताएं। जल्दी मिलते हैं ऐसे ही नए और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you.